नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे spider veins के बारे में। इनके symptoms क्या हैं, यानी इनसे कैसे पहचानते हैं, इनकी Treatment क्या है और इनसे हम कैसे बच सकते हैं। spider veins को टेक्निकल टर्म में टेलेंजिएक्टेसिया भी बोलते हैं और इनका मतलब है कि स्किन के नीचे की जो बहुत छोटी सी veins हैं उसमें कुछ डैमेज की वजह से वो प्रोमिनेंटली दिखने लग गई हैं। क्योंकि ये बहुत ही थिन veins होती हैं तो स्पाइडर की तरह दिखती हैं, इसलिए इन्हें spider veins बोला जाता है। और इनका कलर रेड हो सकता है, ब्लू हो सकता है या इवन purple भी हो सकता है। ये ज़्यादातर लेग्स और face में कॉमन है, लेकिन बॉडी के किसी भी हिस्से में ये हो सकती हैं। spider veins को यूजुअली लोग varicose veins से कंफ्यूज करते हैं। varicose veins में veins का साइज़ बहुत बड़ा होता है और वो tortuous होती हैं और यूजुअली उनका कलर purple जैसा नहीं होता। सो अगर आप ये फिगर्स देखेंगे तो यहाँ पर हमें एक varicose vein दिख रही है और यहाँ पर एक spider vein. तो इसे देखकर ही आप पहचान सकते हैं कि आपको spider vein की प्रॉब्लम है या varicose vein की। बात करेंगे कि spider veins के symptoms क्या हैं। यूजुअली ये सिर्फ एक cosmetic प्रॉब्लम रहती है, यानी कि पेशेंट फील करते हैं कि उनकी लेग्स में जो veins नज़र आ रही हैं वो देखने में अच्छी नहीं लग रही। लेकिन इसके अलावा कुछ कुछ पेशेंट्स उस एरिया में हल्की पेन फील कर सकते हैं, cramping फील कर सकते हैं, itching फील कर सकते हैं और रेयरली ही थोड़ा सा edema भी हो सकता है। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि ये सारे symptoms ज़रूरी नहीं हैं कि आपकी spider veins की वजह से ही हों, क्योंकि ये डैमेज ब्लड वेसल्स हैं और ज़रूरी नहीं है कि इनको ट्रीट करने के बाद ये symptoms ठीक हो जाएं। सो spider veins को ठीक करने का मेन मकसद cosmetic Treatment ही है, यानी कि वो देखने में जो बुरी लग रही हैं उससे आपको निजात मिलेगी, लेकिन जो इसके साथ आप symptoms फील कर रहे हैं वो ज़रूरी नहीं है कि spider veins के Treatment के साथ वो ठीक हो जाए। लोग ये भी पूछते हैं कि क्या spider veins की कुछ कॉम्प्लिकेशन हो सकती हैं। यूजुअली इसकी कुछ भी कॉम्प्लिकेशन नहीं होती क्योंकि ये बहुत छोटी veins हैं और जस्ट स्किन के अंदर ही हैं। So except for cosmetic reasons इसमें कोई और कॉम्प्लिकेशन होने का चांस नहीं रहता। लेकिन कुछ लोगों की जो spider veins हैं वो क्रॉनिक वीनस इनसफिशिएंट की वजह से होती हैं और यानी कि जो लेग्स का प्रेशर है वो क्रॉनिकली ज़्यादा है, तो उन कंडीशंस में इसमें कॉम्प्लिकेशन होने का डर रहता है। तो आप डॉक्टर से जाइए, मिलिए और अपने टेस्ट करवाइए ताकि पता चल पाए कि अंडरलाइंग कोई और कारण तो नहीं है इनके होने का, तो उससे आपको मालूम पड़ जाएगा कि सिर्फ एक cosmetic प्रॉब्लम है या अंडरलाइंग कोई और प्रॉब्लम भी है। बात करेंगे कि इसका Treatment क्या है। जो मोस्ट कॉमन Treatment इसका स्क्लेरोथेरेपी है, यानी कि डॉक्टर्स एक स्क्लेरोजेंट एजेंट बहुत डाइल्यूट फॉर्म में एक बहुत ही बारीक नीडल से आपकी spider veins के अंदर इंजेक्ट करेंगे और क्योंकि ज़्यादातर ये veins कनेक्टेड रहती हैं तो एक पॉइंट से इंजेक्ट करने से काफ़ी एरिया कवर हो जाता है और ये veins अंदर ही अंदर डैमेज होकर कलेप्स हो जाती हैं। इमीडिएटली काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ज़्यादातर veins डिसअपेयर हो जाएंगी, लेकिन जैसे जैसे टाइम जाएगा कुछ पेशेंट में कुछ veins फिर से दिखने स्टार्ट हो सकती हैं और ये नई veins भी बन सकती हैं। तो एक सिंपल सा ओपीडी प्रोसीजर है, आप इसे रिपीट भी करवा सकते हैं और इन veins से छुटकारा पा सकते हैं। अगर veins का साइज़ ज़्यादा हो तो किसी किसी कंडीशन में इसे लेज़र की मदद से भी बंद किया जा सकता है और लेज़र से भी इसे ठीक करने में हेल्प ली जा सकती है। फिजियोथेरेपी एक ओपीडी प्रोसीजर है, आप सुबह आइए, अपना प्रोसीजर करवाकर इमीडिएटली वापस जा सकते हैं। उसके बाद डॉक्टर्स आप उस एरिया को कुछ देर तक एक बैंडेज के साथ कवर करने की सलाह देंगे या स्टॉकिंग डालने की सलाह देंगे ताकि जो veins हैं वो कंप्रेस्ड रहें और आपको और भी अच्छा रिजल्ट मिले। आप अपनी नॉर्मल एक्टिविटी में इमीडिएटली वापस जा सकते हैं, इसमें कोई भी बेड रेस्ट की ज़रूरत नहीं होती और बहुत ही जल्दी आप रिकवर कर सकते हैं। बात करेंगे कि spider veins के रिस्क फैक्टर्स क्या हैं। वेल, कुछ पेशेंट्स अगर लॉन्ग स्टैंडिंग करते हैं उससे उनकी veins का प्रेशर लेग्स में बढ़ जाता है और उससे भी ये spider veins हो सकती हैं। वेट ज़्यादा होने से भी इसकी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। पेशेंट्स में प्रेगनेंसी के बाद भी ये spider veins देखने को मिली हैं। हार्मोनल थेरेपी के कारण भी ये veins हो सकती हैं और कुछ पेशेंट्स में प्रोलॉन्ग स्मोकिंग के कारण भी ये veins दिख सकती हैं। तो इनसे प्रिवेंशन कैसे करें? जो कारण आपको बताए गए हैं उन्हें प्रिवेंट कीजिए। प्रोलॉन्ग सिटिंग या स्टैंडिंग को अवॉइड कीजिए। वेट ज़्यादा है तो उसे कम कीजिए, स्मोकिंग को बंद कीजिए। इसके अलावा रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी कीजिए। अगर आप बहुत प्रोलॉन्ग सिटिंग वाली जॉब करते हैं तो बीच बीच में उठकर वॉक करते रहिए एंड होपफुली इन सब चीज़ों से आप spider vein से बच पाएंगे। We hope कि this video is useful for you. If you like our videos, kindly like, share and subscribe, and we and we wish you very healthy life. Thank you.